हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ में एक स्पेशल sabji ki recipe बता रही हूँ और वो भी सिंपल से आलू और परवल की। जब इसे आप बनाएंगे ना तो आपकी दिवाली बिल्कुल स्पेशल बन जाएगी। तो चलिए मैं इसे स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे छः परवल ले लिया है। परवल को अच्छे से धो के ऊपर से बिल्कुल हल्का सा खुरच देंगे और फिर से धो लेंगे। यहाँ पे मेरे पास जो बड़ा बड़ा परवल है ना, उससे तो पहले से हम बीच में काट देंगे और फिर उसके ना हम चार भाग कर देंगे। तो जिस तरीके से मैं परवल काट रही हूँ ना, बस इसी तरीके से आप भी परवल काट लीजिएगा। यदि आपके पास ना कोई छोटा वाला परवल हो, बहुत छोटा वाला भी मार्केट में परवल मिलता है, तो उसके ना आप सिर्फ चार हिस्से कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास ये छोटा वाला परवल था तो मैंने इसे सीधे चार हिस्से में कर दिया है। इसी तरह से यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू के भी छिलके हटा के अच्छे से धो के और इसके भी इसी तरह से लंबे लंबे पतले पतले स्लाइस कर लिए हैं। अब हम कढ़ाई में दो बड़ी चम्मच जो है सरसों का तेल गरम कर लेंगे। जैसे ही तेल हमारा गरम हो जाएगा उसमें हम आलू और परवल जो हमने काट के रखा है ना उसे डाल देंगे। इसी के साथ इसके ऊपर हम आधी छोटी चम्मच नमक भी डाल देंगे और इसे हम मीडियम आंच पे ना अच्छे से भूनेंगे। तब तक इसे हमें भूनना है जब तक कि ये हमारा अच्छे से कुक नहीं हो जाता है। कम से कम ये 90% हमारा कुक हो जाना चाहिए। तो टोटल टाइम जो है आपको पाँच से छः मिनट लगेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा परवल और आलू के ऊपर कलर आ चुके हैं और ये अच्छे से कुक भी हो चुका है। अब इसे ना हम साइड करके बता रहे हैं कि यहाँ पे ना मेरा तेल भी बच चुका है। तो अगर आप भूनते समय नमक डालेंगे ना तो आपका तेल अच्छा खासा बचेगा, ये तेल सोखता भी नहीं है। अब इसी में हम ना ज़रा सा तेल और डाल देंगे। अब इसमें हम ज़रा सा जीरा डालेंगे, चुटकी भर जो है मेथी का दाना डालेंगे और बिल्कुल ज़रा सा अजवाइन डालेंगे। अब इसमें हम एक बड़े साइज के प्याज को बिल्कुल बारीक काट के डालेंगे और प्याज को हम बिल्कुल धीमी आंच पर इसे भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पे जो है हमें प्याज को ना ब्राउन कलर नहीं करना है, बस हल्का सा इसे लाइट ब्राउन करना है। तो प्याज को हम बिल्कुल हल्का सा ही भूनेंगे। अब इसमें जो है हम सूखी मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं जो है मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, बिल्कुल अपने स्वाद के अनुसार। डेढ़ छोटी चम्मच जो है धनिया का पाउडर डाल दूँगी, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल दूँगी। नमक भी बिल्कुल अपने स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। अब इसका ना हम एक सीक्रेट मसाला डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो छोटी चम्मच पाव भाजी मसाला डाला है। इसके साथ ही यहाँ पे हम ना चार से पाँच बड़ी चम्मच के करीब पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारा मसाला भी न जले और हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भून के तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, आपने पाव भाजी का मसाला डाल के ना कभी भी आलू parwal ki sabji नहीं बनाई होगी। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही मज़ा आएगा। तो हमने जो है मसालों को अच्छे से पाँच से छः मिनट के लिए भून लिया था। अब इसमें हम आधा कप बिल्कुल ताज़ी वाली दही, एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। साथ ही दो तीन बड़ी चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने फिर से पानी डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं इसे मीडियम आंच पे ना पाँच से छः मिनट के लिए पकाऊंगी।
ढक ढक के मैं इसे पकाऊंगी, बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा। मसालों को जो है हमें अच्छे से भूनना है। जितना अच्छा आपका मसाला भुना हुआ होगा उतनी ही अच्छी आपकी सब्ज़ी भी बनके तैयार होगी। तो ये देखिए हमारा मसाला जो है बहुत अच्छे तरीके से भुन गया है और इसके ऊपर जो है तेल बहुत अच्छे तरीके से छुट गया है। तो अब इसमें जो हमने परवल और आलू को भून के रखा है ना, उसे डालेंगे। आंच जो है यहाँ पे मैंने बिल्कुल धीमी कर दिया है। अब इसे जो है हम तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर भूनेंगे। यहाँ ढक के हमें भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारी परवल और आलू जो है बिल्कुल कुक हो चुकी थी। अब इसमें जो है हम पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप के करीब गुनगुना पानी डाल दिया है। एक बार हम इसे अच्छे से चलाएंगे, ढक देंगे और ढक के धीमी आंच पर ही इसे तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जो है ना हमारी एक बिल्कुल अलग तरीके की आलू और parwal ki sabji बनके तैयार हो जाएगी। इसे अब दिवाली के अवसर पे बनाइए और इसे पराठे, नान, पूरी के साथ इंजॉय कीजिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.